Hello students, welcome to PVRstudy। तो बच्चों, जैसा कि आप जान रहे हैं, इस समय हम पढ़ रहे हैं कक्षा सा नौ की एनसीईआरटी math ना। तो कक्षा नौ में आज आपका 7.3 का लास्ट क्वेश्चन है। आप सबको पता है Exercise 7.3, ये क्वेश्चन नंबर 4 है और 5 भी अभी हम बताएंगे, फिर ये एक्सरसाइज खत्म हो जाएगा। ध्यान से पहले सवाल पढ़ते हैं, चित्र देखते हैं और फिर आगे हम लोग ट्राई करेंगे। देखो कह रहा कि बीई और सीएफ एक त्रिभुज ईएफ के दो बराबर शीर्ष लंब हैं। बीई ये और सीएफ, शीर्ष लंब मतलब बोलता है एल्टीट्यूड है, ठीक है। एक triangle के ये इक्वल एल्टीट्यूड हैं। आगे क्या कहता है, आरएचएस सर्वांगसमता नियम का प्रयोग करके सिद्ध कीजिए कि ए बी सी एक आइसोसेलेस होता है ना, समद्विबाहु को क्या बोलते हैं, है ना, मतलब इसे हमें प्रूव करना है ये समद्विबाहु त्रिभुज है। कहने का ये मतलब है कि हमें ये सिद्ध करना कि ए बी ए सी बराबर है, ठीक है। समद्विबाहु का मतलब भाई दो भुजा बराबर होती है, और ये आर एच एस सर्वांगसमता नियम, एस एस सर्वांगसमता, ट्रिपल एस सर्वांगसमता नियम और एस ए एस, ये सब पढ़ा था ना आपने। नहीं देखा तो कमेंट करिए, वीडियो में आपको मिल जाएगा उसका जानकारी, आपको कमेंट बॉक्स में दे दिया जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करो। चलो नए साथी जितने चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि वो फ्री में नाइन्थ की math पढ़ पाए। नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा बिल्कुल फ्री में होता है, कर लो अभी तुरंत। चलो इसमें हम क्या करेंगे, यहाँ पे हल लिखेंगे, ऊपर साइड से देखो यहीं से हल करेंगे, जगह थोड़ा कम है, ऐसा इसी में ट्राई करेंगे, ठीक है। देखो हमें क्या करना है, इसमें सब में तो दिया हुआ लिखते हैं, हमें यहाँ सिद्ध करना है, सबसे पहले यही लिखेंगे, सिद्ध करना है हमें। क्या क्या सिद्ध करना है भाई, हमें सिद्ध करना है कि ए बी बराबर ए सी है, क्योंकि हमें इसे समद्विबाहु सिद्ध करना है, मतलब दो भुजा बराबर सिद्ध करना है, ठीक है। अब हम त्रिभुज लेंगे बी ई सी, कौन, बी ई सी, क्यों, अगर हमें ये भुजा बराबर सिद्ध करना है, इसको सिद्ध करना है, तो कोई ऐसा triangle लेंगे जिसमें ये भुजा भी कवर हो जाए और ये भी कवर हो जाए। तो हम एक triangle लेंगे बी ई सी और एक triangle लेंगे ये कौन सा, इधर वाला ले लें, बराबर हो गया। तो लिखो सी एफ बी एक ले लेना, सी एफ बी मतलब एक इधर एक इधर, ठीक है। चलो लिखो त्रिभुज बी सी ई, ऐसे लिखो त्रिभुज बी ई सी और त्रिभुज कौन सा दूसरा ले लोगे भाई, एक तो हो गया बी ई सी हो गया, दूसरा ले लो C F B, C F B इधर वाला, सी एफ बी में, या फिर से इधर दिख रहा है क्लियर ना, इसमें तो कोई परेशानी नहीं ना, ठीक है, दिख रहा है ना, थोड़ा सा कट रहा है ना, मैं वो सही कर देता हूँ, ये लो टेंशन मत लो, बस हो गया, उसके उधर मैं नहीं लिखने वाला हूँ। चलो देखो ध्यान दो आगे, आगे देखो क्या कहता है, ध्यान दीजिए।
इतना हो गया। देखो इसमें अगर हम त्रिभुज देखें बी ई सी, हाँ भैया ये बी यहाँ से शुरू करो, सॉरी बी ई सी, ये जो रेखा है ना यहाँ पे आके मिल रही है इसमें, और त्रिभुज दूसरा वाला अगर आप देख लो सी एफ बी वाले में जो है उसमें आपको क्या मिल रहा है, कोण एफ और ई बराबर हैं। क्यों? अब तुम कहोगे काहे बराबर हैं भैया, ये कोण जो बन रहा है ये, अगर ये लाइन एकदम सीधा है चूंकि एल्टीट्यूड है ना, मतलब ये नब्बे बना रहा है, बोलो कि नहीं नब्बे बना रहा है ना। सी एफ बी यानी कोण बी एफ क्या है, नब्बे है, और ये एल्टीट्यूड है मतलब ये भी एकदम सीधा है, एकदम सीधा है, यानी ये भी क्या कर रहा है बाबू, नब्बे बना रहा है, बना रहा है ना। तो ये और ये अगर आप लोगे तो ये दोनों कोण बराबर हैं। लिखो angle C F B, angle C F B equal angle B E C, ठीक है। ई बीच में पड़ना चाहिए, चाहे तो तुम लिख दो सी ई बी, लेकिन सी ई बी उल्टा पड़ रहा है तो बी ई सी लिखो, एंगल बी ई सी, ठीक है। ये दोनों बराबर हैं, क्यों बराबर हैं, रीजन हो जाएगा, और नीचे रीजन लिख लो, दोनों समकोण हैं, समकोण है या फिर लिख दो दोनों नब्बे अंश हैं, भाई दोनों कोण बराबर हैं तो बराबर लिखा ही जाएगा। ये हो गया आपका एक एंगल बराबर हो गया। आगे अगर इसमें आप ध्यान दो तो बी सी बराबर सी बी है। अब ये बी सी कौन सी वाला है, ये नीचे वाले भुजा। अगर तुम ये triangle लेते हो, कौन सा बी, वहाँ कौन सा लियो पहले, बी ई सी ना, बी ई सी लेते हो तब भी तुम इसको यूज कर रहे हो बी सी को ना भाई, बी ई सी में ये आ रहा है ना नीचे वाला भुजा। और अगर तुम दूसरा लेते हो C F V, C F V, तब भी ये भुजा यूज हो रही, मतलब दोनों में है ना। तो तुम लिखोगे किसमें भाई, एक के लिए बी सी हो जाएगा, इधर से जो गिनते हो उसके लिए सी बी हो जाएगा। तो तुम यहाँ लिखोगे B C equal C B, reason लिखोगे कॉमन है, क्या है, कॉमन है। बहुत ही आसान है, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है यार ये। अब आपको दो चीज़ें मिल गई। अब इसमें एक चीज़ हम और खोजेंगे, देखो बी ई सी एफ के बराबर है, काहे लिए, बी ई सी एफ के बराबर है। देखो बराबर काहे लिए है, दिया है। अब तुम कहोगे दिया कहाँ है, क्वेश्चन पढ़ो, कह रहा बी ई और सी एफ एक त्रिभुज के बराबर शीर्षलंब है, इक्वल एल्टीट्यूड है। भैया ये शीर्षलंब बराबर होंगे करेंगे, सिंपल सी बात है। लिखो बी ई इक्वल इक्वल लिखो सी एफ, ठीक है। बी ई किसके बराबर है बाबू, सी एफ के बराबर है। मिल गया आपको, क्या क्या मिल गया, एक भुजा बराबर हो गई। हाँ ये क्या है, ये कर्ण था, भुजा नहीं थी, भुजा मत मानना इसको बच्चा। देखो आ, अभी कौन सी लाइन मैंने आपको बताया था, बी सी, ये कर्ण नहीं है, सॉरी ये कर्ण नहीं है तो भुजा है। आ, लेकिन इसमें देखो अगर तुम ध्यान दो आ, तो इसमें आ, कर्ण भी कॉमन है, बी सी और सी बी कौन सा, हाँ ये कर्ण ही तो होगा, सॉरी एक मिनट देखो ये एकदम सीधा है तो क्या होगा, ये लंब होगा। अरे यार समकोण त्रिभुज ऐसे बनता है कि नहीं, देखो समकोण त्रिभुज देखो ना, ऐसे बनता है ना, बनता ना भाई, तुम जानते हो ये नब्बे बनता है ना, ये नब्बे है ना, तो इसके जो सामने ये कर्ण होती है ना, होती है ना, मतलब नब्बे के सामने कर्ण होती है। तो भाई साहब अगर यहाँ नब्बे बनेगा, सामने की भुजा ये कर्ण होगी। हाँ, अब अगर यहाँ पे नब्बे बनेगा तो इसके सामने की भुजा ये कर्ण होगी। ये मत सोचना ये कर्ण होगी, नहीं, क्योंकि मेन तो हमारा त्रिभुज ये है ना, ये ये है ना, तो ये कर्ण होगी, यानी ये क्या है, कर्ण है। तो तुम ऐसा कह सकते हो, इधर साइड से देख लो, मैं इधर तुमको सुझा दे रहा हूँ, ये क्या है, कोण है, ये क्या है, कोण है ना, मतलब समकोण है, लिखा ना नब्बे, हाँ ये दोनों क्या है, नब्बे थे, तो यहाँ पे लिखोगे आर, मतलब ये राइट एंगल है, ये हमें कर्ण मिल गया, कर्ण मतलब एच, हाँ कर्ण को एच बोलते हैं क्या, हाँ हाइपोटेनियस ऐसे कुछ बोलते हैं इंग्लिश में ना, बोलते हैं ना भाई, बी सी बराबर सी बी वाला एच ना। और ये जो है ये बराबर भुजा है, एल्टीट्यूड दिया था, ये मतलब एस है। ये बताओ आर एच एस सर्वांगसमता नियम से सर्वांगसम हो जाएंगे त्रिभुज की नहीं हो जाएंगे ना। नीचे तुम लिखोगे, लिखो आता है त्रिभुज, ये मिटा दो जो मैंने इधर लिखा है, और कोई बच्चा वीडियो छोड़ के मत जाना, नहीं समझ में कुछ नहीं आएगा, याद रखना वीडियो पूरा देखोगे, समझने की कोशिश करोगे, नहीं आ रहा कमेंट करो, मैं फिर से बताऊंगा, वीडियो को एक बार फिर से रिपीट करना, आएगा थोड़ा सा टफ है ये, लेकिन सोचो कि हम छोड़ दें तो कुछ नहीं आएगा, याद रखना, मेहनत करिए तभी आएगा। चलो लिखो, अब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए, triangle B E C congruence to, सर्वांगसम का चिन्ह लगा के लिखो सी एफ बी, यही था ना, हाँ ये भैया बराबर काहे लिए हुआ, सर्वांगसम काहे हुआ, काहे हुआ, आर एच एस सर्वांगसमता नियम से, ब्रैकेट में लिखो by R H S rule, Hindi medium वाले लिख देंगे, क्या लिखेंगे, आर एच एस सर्वांगसमता नियम से लिख देना, बस हो गया शॉर्टकट में आप भी। हाँ तो ये सर्वांगसम हो गया, लेकिन मुझे ये नहीं करना था, अभी तो हमारा उत्तर नहीं आया, हमें तो ये करना था कि ए बी सी सर्वा समद्विबाहु त्रिभुज है, हमें तो ये ए बी ए सी बराबर करना था, हम तो कुछ और करने लगे, लेकिन बहुत अच्छा किए। क्यों भैया, हमें ए बी को, सॉरी ये ए बी को ए सी के बराबर करना है, हमने ये triangle मतलब जिसमें मैं हाथ रखा हूँ ये, और ये अगर मैं सर्वांगसम कर दिया तो क्या होंगे भाई साहब, दो सर्वांगसम त्रिभुज के जो संगत कोण है बराबर होते हैं, बोलो होते हैं ना। लिखो फिर, आ, नीचे दिख रहा है क्या, नहीं दिख रहा तो मैं मिटा के ऊपर करवाऊँ, दिख रहा है ना नीचे? आ, अच्छा ठीक है, उसको उतार लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो, मैं ऊपर से लिखूंगा ज़्यादा बेहतर रहेगा। चलो इतना कर लो, एक पार्ट हो गया, जल्दी करो, मैं उसको मिटा रहा हूँ, बहुत जल्दी करो, फास्ट सुपर फास्ट करो, मिटा रहा हूँ मैं ऊपर वाला, हो गया। वीडियो को टच करके स्क्रीन पर रोक लो अगर नहीं किए तो।
अब देखो यहाँ पे ध्यान दो क्या करना है। आ, देखो उसको मैंने मिटा दिया, लेकिन मुझे ये दिखाना ज़रूरी था इसलिए मैंने ऊपर फिर से लिख दिया। अभी अभी मैंने प्रूव किया कि बी ई सी जो है वो सी एफ बी के बराबर है, ओ सॉरी सर्वांगसम है, कैंगुरेंस है। तो आपने पढ़ा था C P C T rule, मैंने पढ़ाया था संगत त्रिभुज के बारे में ना, संगत भुजा संगत कोण। यदि दो त्रिभुज सर्वांगसम हैं तो उनके संगत कोण मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल एंड करस्पॉन्डिंग जो साइड होते हैं इक्वल होते हैं। तो भैया इसी क्रम में अगर हमने यहाँ से देखो बी ई सी और सी एफ बी को कैंग्रुएंस कर दिया तो एंगल बी एंगल सी बराबर होंगे, क्योंकि ये करस्पॉन्डिंग एंगल है, है ना। तो इस तरह से ये बी सी ई इक्वल हो जाएगा सी बी ई के by C P C T. C P C T नहीं जानते हो कमेंट करना, मैं आपको बताऊंगा। सी पी सी टी का लिंक आपको मिल जाएगा कमेंट में, कमेंट करना, डिस्क्राइब कर दिया जाएगा सी पी सी टी क्या होता है, ठीक है। और आपने ये भी पढ़ा था सी पी सी टी में कि अगर ये कोण बराबर हैं, कोई भी दो कोण किसी भी सर्वांगसम त्रिभुज में अगर कोई दो कोण बराबर हैं तो उनकी जो सम्मुख भुजाएं होती बच्चा वो भी बराबर होती हैं, पढ़े हो ना, सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं। तो कोण बी के सामने कौन सी भुजा है, ए सी है। कोण सी के सामने क्या है, ए बी है। तो तुम लिख सकते हो क्या, A B equal A C. काहे लिए, क्यों लिख पाओगे भाई, काहे लिखोगे, रीजन लिखो, हिंदी मीडियम वाले लिखें, बराबर कोण की सम्मुख भुजा, ठीक है, क्या है ये, सम्मुख भुजा, मतलब क्या कहते हैं इसको, इक्वल एंगल की अपोजिट जो साइड है वो इक्वल होती है, ठीक है। ये दोनों एंगल इक्वल थे, अपोजिट साइड इक्वल हो गई। तो डियर स्टूडेंट्स आपको ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको कहीं भी कोई डाउट है निसंकोच आप कमेंट करो, हम आपको बताएंगे। और हाँ, इस वीडियो को अपने सहपाठियों में ज़रूर शेयर करना, बिल्कुल टेंशन मत लेना, सब कुछ आएगा यूट्यूब पे, math आपको बिल्कुल फ्री मिलेगा, लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो को खूब शेयर करना होगा। जितने ज़्यादा बच्चे जुड़ेंगे उतनी जल्दी हम आपको यूट्यूब पे पूरा कोर्स उपलब्ध करवाएंगे। और हाँ, एक काम कर सकते हो, ऊपर नंबर दिख रहा है, अगर आपको पूरा कोर्स एक साथ लेना है तो आप एक काम कर सकते हो, नीचे मैं आपको नंबर दे रहा हूँ, इस व्हाट्सअप नंबर पर आप अपना नाम, क्लास का नाम और ज़िले राज्य का नाम लिख करके लिखोगे ज्वाइन नाइन्थ प्रीमियम, ठीक है। इसको लिख के भेजोगे आपको पूरा क्लास मिलेगा, जिसमें आपको साल भर के लिए ट्वेल्व मंथ के लिए सिर्फ सात सौ रुपये जमा करना होगा, सेवन हंड्रेड रुपये जमा करना होगा। ये नवंबर दो हज़ार बीस की अपडेट है, हो सकता है इसमें कुछ चेंजिंग हो सकती है भविष्य में, लेकिन इसमें आपको फिर बहुत चीज़ें मिलेंगी। आपको प्रीमियम सेशन के वीडियो मिलेंगे, इससे बेहतरीन मतलब बहुत सारी क्लासें मिलेंगी, पूरा कोर्स एक साथ मिल जाएगा, ये सारी चीज़ें होंगी। हो सकता है जो वीडियो आप देख रहे हो ये भी आप प्रीमियम के अंदर देख पाओ, क्यों? क्योंकि बहुत से वीडियो जो हैं यूट्यूब पे भी पब्लिश होते हैं, प्रीमियम में भी रहते हैं। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न ये है कि हम आपको दिखाना चाहते हैं कि आप प्रीमियम में क्या देख पाओगे, कैसे पाओगे, है ना। तो अगर कोई डाउट है तो आप निसंकोच कमेंट करना। इसको चाहते हो तो चाहो, नहीं तो यूट्यूब पे तो फ्री है। चैनल सब्सक्राइब करके रखोगे तो आपको डेली हर दिन एक क्लास मिलेगी, रेगुलर एक क्लास मिलेगी, कोई दिक्कत नहीं, कोई पेमेंट नहीं करना। यूट्यूब पे देखते रहो, चैनल सब्सक्राइब करके रखो, ठीक है।